अगर आपने भी किसी बैंक में खाता खुलवा रखा है तो कृपया इस वीडियो को आप जरूर वॉच करिएगा। आपको बता दें, देश के सबसे बड़े बैंक ने सभी खाता धारकों को बड़ी चेतावनी दे दी है। जी हां, हाल ही में यह सबसे बड़ी चेतावनी जारी की गई है जिससे कि खाता धारकों को सतर्क किया जाए। एक गलती से खाता धारकों के सारे पैसे उड़ सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आपने भी किसी भी बैंक में खाता खुलवा रखा है तो आप हमारे साथ बने रहेगा। तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आप तक पहुंचाने जा रहे हैं। दोस्तों, कौन सी गलती आपको नहीं करनी है उसके बारे में भी बताएंगे और किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है उन सभी के बारे में भी आपको जानकारी हम दे जा रहे हैं, ताकि आपके बैंक का जो बैलेंस है, जो पैसे हैं, वह महफूज रह सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय स्टेट बैंक जो कि देश का सबसे बड़ा बैंक है, अपने ग्राहकों के लिए एक बड़ी चेतावनी भेज रहा है। भारतीय State Bank of India ग्राहकों के खाते में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भी एक टेक्स्ट मैसेज एक टेक्स्ट मैसेज भेज रहा है, जिसमें ग्राहकों से सावधानी बरतने के लिए कहा जा रहा है। देखिए दोस्तों, अगर आपका भारतीय स्टेट बैंक में खाता है तब भी ठीक है, अगर आपका किसी अदर बैंक में खाता है तब भी दोस्तों आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा, क्योंकि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा cyber fraud के जो मामले हैं वह दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। काफ़ी व्यक्तियों के बैंक खाते से पैसे साफ हो चुके हैं, काफ़ी बिजनेसमैन के भी खाते साफ हो चुके हैं, खिलाड़ियों के भी पैसे बैंक खाते से फ्रॉड करके उड़ा दिए गए हैं। तो आपको सतर्क रहना है और दोस्तों सावधानियां बरतनी है। किन किन बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में भी बताएंगे और कौन कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी है उसके बारे में भी हम आपको तमाम जानकारी देने जा रहे हैं। देखिए, State Bank of India के खाता धारक अगर एसबीआई का मोबाइल ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर आप पंजाब नेशनल बैंक में खाता खुलवाए हुए हैं, एचडीएफसी बैंक में खाता खुलवाए हुए हैं, किसी भी बैंक में आप खाता ओपन कराए हुए हैं और आप उसी बैंक का अपने मोबाइल में ऐप डाउनलोड करके दोस्तों सुविधा प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको दोस्तों हमेशा ऑफिशियल ऐप स्टोर से ही डाउनलोड करना है, चाहे आपने किसी भी बैंक में खाता खुलवा रखा है। अगर आप कोई भी ऑफिशियल ऐप, कोई भी ऐप डाउनलोड करते हैं तो ध्यान रहे कि official app store Google store से ही, गूगल ऐप स्टोर से ही आप डाउनलोड करें, तभी दोस्तों आप महफूज रह सकते हैं। दोस्तों हम आपको तमाम जानकारी स्टेप बाय स्टेप देंगे, तो आप हमारे साथ बने रहेगा। अन्यथा दोस्तों आप भारी मुसीबत में, बड़ी मुसीबत में भी आप पड़ सकते हैं। वहीं दोस्तों एसबीआई की तरफ से चेतावनी दी गई है कि किसी भी टेक्स्ट मैसेज में आने वाले लिंक से मोबाइल ऐप डाउनलोड न करें। देखिए, अगर आपके मोबाइल पर टेक्स्ट मैसेज में कोई लिंक आ रहा है और आपको उस पर क्लिक करके उसे डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है तो आप बिल्कुल भी डाउनलोड ना करें। हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि आप ऑफिशियल ऐप से ही, यानी कि ऑफिशियल स्टोर से ही, ऐप स्टोर से ही आप दोस्तों ऐप को डाउनलोड करें। किसी भी लिंक पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल ऐप में डाउनलोड ना करें ऐप। ठीक है दोस्तों, मोबाइल में ऐप डाउनलोड ना करें, क्योंकि ऐसे लिंक फर्जी होते हैं। और आपको बता दें कि cyber fraud करने वाले सीधे साधे व्यक्तियों को अपने जाल में आसानी से फंसा लेते हैं। कैसे दोस्तों, उसके बारे में हम आपको बता दें। देखिए, उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर टेक्स्ट मैसेज में फर्जी लिंक भेजकर ऐप डाउनलोड करने के लिए कहते हैं। और काफ़ी व्यक्तियों के साथ दोस्तों यह फ्रॉड हो भी चुका है, क्योंकि उनसे दोस्तों वह ऐप डाउनलोड करने के बोलते हैं और वह ऐप को डाउनलोड कर भी लेते हैं, और जिससे कि आसानी से फिर जो दोस्तों cyber fraud होते हैं वह आसानी से उनके खाते से पैसे को उड़ा लेते हैं, साफ कर देते हैं पूरा खाता। वहीं आपको बता दें कि दोस्तों अगर आपने किसी भी बैंक में खाता खुलवा रखा है तो दोस्तों आप इन बातों का ध्यान रखिएगा और मोबाइल ऐप का इस्तेमाल करके घर बैठे जानकारी को प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको जो ऐप का इस्तेमाल है वह गूगल प्ले स्टोर से ही डाउनलोड करना है, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों आपके जितने भी ऐप होते हैं वह महफूज होते हैं, सिक्योरिटी पूरी होती है उनमें। तो आपको ध्यान रखना है कि आप किसी भी लिंक पर क्लिक करके दोस्तों ऐप को डाउनलोड ना करें। और यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप दोस्तों इस्तेमाल अपना जो मोबाइल ऐप होता है बैंकिंग को लेकर, ठीक है, नेट बैंकिंग को लेकर अगर आप किसी भी तरह का ऐप डाउनलोड करते हैं तो दोस्तों आपको सावधानियां बरतनी है।
किसी भी लिंक पर आप क्लिक करके मोबाइल ऐप को डाउनलोड ना करें। अगर आप ऐसा कर लेते हैं और उसमें आप अपनी दोस्तों जो भी गोपनीय जानकारी है बैंक खाते की वह उसमें आप उपलब्ध करा देते हैं, डाल देते हैं, तो दोस्तों जो भी आपका मेहनत का पैसा है वह आसानी से cyber fraud वाले निकाल सकते हैं, आपके साथ बड़ा फ्रॉड हो सकता है। अगर दोस्तों आपको और भी अधिक जानकारी चाहिए तो आप सीधा यहाँ पर दोस्तों वेबसाइट का लिंक दिया गया है, आप इस वेबसाइट पर जाकर भी विजिट कर सकते हैं। Yojana online for you dot com आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो गूगल में जाकर दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, यानी गूगल पर जाकर आपसे टाइप करेंगे तो दोस्तों आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी और वहाँ पर दोस्तों आप इसकी पूरी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। भारतीय State Bank of India की तरफ से सभी ग्राहकों को सावधानियां बरतने के लिए कहा गया है कि cyber fraud के बढ़ते मामलों को देखते हुए बैंक से जुड़ी गोपनीय डिटेल शेयर करते वक्त आपको सतर्क रहना है। बैंक कहता है कि कोई भी बैंक कर्मचारी ग्राहकों के बैंक खाते से जुड़ी गोपनीय जानकारी जैसे कि आपका debit card, PAN card, net banking, password, credit card या फिर ओटीपी नहीं पूछता है। ये दोस्तों सभी बैंकों का नियम है। आप चाहे किसी भी बैंक में खाता खुलवाए हुए हैं, कोई भी बैंक कर्मचारी आपसे कॉल करके या फिर दोस्तों कोई टेक्स्ट मैसेज करके या फिर ईमेल करके आपसे आपकी कोई भी पर्सनल डिटेल्स नहीं पूछता है। ध्यान रहे, आपको बिल्कुल भी ये गलती नहीं करनी है। अगर कोई आपसे कॉल, टेक्स्ट मैसेज या फिर ईमेल करके आपके खाते से आपके खाते की कोई भी गोपनीय जानकारी पूछता है तो आपको सतर्क हो जाना है। आपको अपनी कोई भी डिटेल, पर्सनल डिटेल शेयर नहीं करनी है और आपको सावधान हो जाना है। ठीक दोस्तों, आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और दोस्तों आपको बता दें कि आप इस वेबसाइट पर जाकर ज़रूर विजिट करिएगा और वहां पर आप दोस्तों और भी अधिक जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।